Hey everyone, welcome back to my new video. ये रिश्ता क्या कहलाता है में रूही का किरदार निभाने वाली एक्ट्रेस pratiksha honmuke इस टाइम सुर्खियों में बनी हुई हैं। तो कैसे pratiksha honmuke सुर्खियों में बनी हुई हैं, आगे वीडियो में जानते हैं। लेकिन इससे पहले मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी सारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये रिश्ता क्या कहलाता है फेम pratiksha honmuke छोटे पर्दे पर वापसी करने के लिए पूरी तरह तैयार है। आपको याद दिलाते कि प्रतीक्षा ने राजन शाही के शो ये रिश्ता क्या कहलाता है से टीवी की दुनिया में कदम रखा था। उन्होंने शो में रूही पोद्दार का किरदार निभाया था और अपने प्रदर्शन से लोगों का दिल भी जीत लिया था। हालांकि चौथे सीजन के शुरू होने के पाँच महीने बाद मेकर्स ने शहजादा धामी के साथ-साथ प्रतीक्षा को भी शो से बाहर कर दिया था। मेकर्स ने बताया कि प्रतीक्षा की एक्टिंग सही नहीं थी, लेकिन इसके बारे में प्रतीक्षा ने अभी तक कुछ कहा नहीं है। अब गॉसिप टीवी की एक रिपोर्ट में कहा जा रहा है कि ये रिश्ता क्या कहलाता है कि रूही उर्फ pratiksha honmuke को नया शो मिल गया है। वह बहुत जल्द श्रुति झा और अरिजीत तनेजा के टीवी शो कैसे मुझे तुम मिल गई में वापसी करने जा रही हैं। कहा जा रहा है कि वह इस शो में मुख्य भूमिका निभाने वाली हैं और उनके शो में आने के बाद कहानी में बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है। हालांकि अभी तक ना तो चैनल की तरफ से और ना ही pratiksha honmuke की तरफ से इस बात की पुष्टि हुई है। प्रतीक्षा के बाद अब ये रिश्ता क्या कहलाता है में गर्विता संधावानी रूही का किरदार निभा रही हैं। आपको बता दें कि गर्विता इससे पहले कुछ बातें अनकही सी में नजर आई थी, जिसको ये रिश्ता क्या कहलाता है कि प्रोड्यूसर राजन शाही ने ही प्रोड्यूस किया था। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और अगर हमारे चैनल पर आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।